हलो फ्रेंड्स मैंसल विशाल बंडवाल विलकम टो जी प्रेप जी चैनल तो अब क्या है कि मैं को वीडियो बनाए गया बहुत दिन हो गया है अच्छली एक महना से जावा हो गया है और हम वीडियो नहीं डाल पाया थे यूट्यूब में उसका रीजन कुछ परसनल रीजन है डेफिनिटल हम नहीं बता सकते हैं या यूट्यूब में लेकिन अब हम बहुत फ्रिक्वेंटल वीडियो डाला करेंगे लाइक हर दो तीन दिन में एक वीडियो तुम्हें एक्सपेक्ट कर सकते हो क्योंकि अब गेट एक्जाम में बहुत कम समय रगया है लाइक दो महन तुम किस तरीके से प्रिपेरेशन करते हो यह बहुत जादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि तुम पूरा साल किस तरीके से प्रिपेरेशन किया है वो मैटर करता है लेकिन उससे ज्यादा यह मैटर करता है कि यह लाश्ट का दो महना तुम किस तरीके से बिहेव कर करना है उसी का एक समरी देंगे उसी को अच्छे से बताएंगे कि तुम लास्ट दो मेने में क्या स्टाड़ी फॉलो कर सकते हो जो तुम पे अच्छा रैंक अचीव करने में तुमको कर सकता है तो सबसे पहला तुमको यह समझना पड़ेगा कि गेट एक्जाम तुम कितना से क MP just complete किया है यह मैटर करता है उससे जीड़ा घेक्जाम इंए मैंटर करता है गेइगजाम के लिए तुम कितना जाथा रिटेइन कर पाया है고 to get exam is all possessions कि तुम कितना रिटेन कर पारा है ऐड़्द, क्योंकि Get exam में मालो तुम गया ठीक है और तुम भरही 100% syllabus complete किया है लेकिन उसमें से तुमको सिर 50% ही याद है तो तुम सोचो गेट exam में कितना ही कोशन बना ले गारा तो तुम 90% ही syllabus complete करो लेकिन तुम 90% जो सेलेबस कंप्लीट किया है वो 90% तुम्हारे दिमाग में होना चाहिए सारा चेज तुमको याद होना चाहिए इसलिए उसके लिए सबसे ज्यादा important क्या है revision करना क्योंकि जितना ज्यादा तुम revision करेगा उतना ज्यादा तुम concepts को facts को formulas को तुम retain कर पाएगा इसलिए सबसे ज्यादा important है कि revision करो जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा revision करो जितना frequently हो सके उतना frequently revision करो in fact हम बोलेंगे कि हपते में Saturday Sunday completely revision के लिए रखो अब क्या है कि हो सकता है कुछ लोग का syllabus complete होगा टे स्टार्ट कर दिया होगा तो अगर मालो तुम अपना जो syllabus लेगा रहा है complete कर चुँआ टे स्टार्ट कर दिया तो तुम I hope कि तुम frequently revision भी कर रहा होगा लेकिन किसी-किसी का syllabus complete नहीं हुआ है तो उस case में क्या अगर तुम्हारा syllabus complete नहीं हुआ है और तुम revision skip कर रहा है तो ट्रस्ट में तुम इससे बड़ा mistake कुछ भी नहीं कर सकता है यह last के दो महिने में तो अगर अभी तक तुम revision start नहीं किया है तो हम बोलेंगा भाई अब revision start कर दो कि इससे लेट किया तो तुम्हारा गेट एक्जाम हाथ से निकल जाएगा तो यह सबसे पहला चीज ध्यान रखो कि जितना जादा हो सके उतना जादा revision करो अगर तुम revision कर रहा है frequently बहुत अच्छी बात है और अगर रिविजन नहीं कर रहा है तो frequently revision करना सुरू करो in fact हम बोलेंगे कि पूरे हपते में Saturday Sunday completely revision के लिए रखो और बाकी का पास दिन तो अपना syllabus वेगरा जो भी complete कर रहा है वह सारा को सुम complete कर लो जितना भी syllabus कवर करना है वह 20 दिसम्बर तक कर लो अब तुम क्या है कि अब लोग बोलता है कि अब्टीट्व गरा भी हमको 20 December तक ही करना क्यांकि आप्टीट्व तो बहुत बड़ा सेक्षन है वो तो मेरा नहीं हो पाएगा एप्टीट्व इंजिनियरिंग मैथमेटिक्स यह दो ऐसा सेक्षन है जो तुम पैरलली तुम 21 दिसमबर के बाद भी तुम चला सकते हो इनफाक्ट तुम उसको January end तक चला सकते हो Engineering Mathematics और aptitude तुम पर्ललली January end तक चला सकते हो लेकिन जितना तुम्हारा core subject है सारा core subject को जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी complete करो in fact December 20 तक complete करो सारा syllabus with previous year question try करो कि December 20 तक complete करो अगर ऐसा है कि तुम्हारा previous year question रह दाएगा तो उसको 5-6 दिन एक्स्ट्रा देकर previous question साथ में complete करो और ध्यान रखना कि previous year question बिल्कुल मत छोड़ना जितना भी तुम्हारा syllabus cover हुआ है जितना भी तुम content या concept पढ़ा है सबका previous year question करना बहुत ज़्यादा कंपल सरी है तो दूसरा जो चीज दुम को ध्यान रखना है कि previous year question जरूर से complete करना है और within deadline complete करना है तो deadline कितना है 20 दिसंबर deadline रखो अगर 20 December को नहीं हो पाता है previous year question जितना भी तुम syllabus complete किया उसका previous year question अगर तुम्हारा December 20 तक complete नहीं हो पाता है तो तुम उसको एक हपता extend कर लो December 27 तक कर लो previous year question सारा complete करो ठीकिन syllabus जो concept वेगरा है जो content वेगरा जो पढ़ना है उसको 20 December के अंदर complete कर लो आई 20 December से ज्यादा तुम बिल्कूल भी syllabus वेगरा complete करने का चकर में extend मत कर देना date क्योंकि previous year question भी obviously उसके बात करना रहेगा क्योंकि अगर तुम previous year question नहीं कर रहा है या फिर नहीं करेगा सिर्फ syllabus या content complete करेगा concept पढ़ लेगा तो उससे कुछ जावा फायदा नहीं मिलने वाला है इसलिए सबसे इंपोर्टेंट है previous year question भी साथ में जरूर solve करना चाहिए तो अगर तुम माल लो syllabus ही तुम 25 दिसंबर 30 दिसंबर तक तुम अगर अपना syllabus से चला रहा तो previous year question कब solve करेगा इसलिए 20 दिसंबर तक तुमको जितना से बस कंप्लीट करना कर लो और फिर जितने भी पीवाई क्यूस बचे हैं उसको एक हफ्ता और समय तो दिसंबर 27 तक सारा previous year question को complete करो और ध्यान रखना जब हम यह previous question solve करने का बात कर रहें या फिर complete करने का बात कर रहें तो उसमें Saturday Sunday include मत करना Saturday Sunday is completely for revision revision में क्या क्या तुम रिसोर्स कर सकता है revision के लिए टिक गोत्रू का मतलब यह नहीं होता है कि तुम सारा question फिर से solve करने बाढ़ गया उतना time नहीं गोत्रू का मतलब एक बार देखते हुआ चले लिश्ट को सारे question को देखते हुआ चले कि अच्छा इसका ऐसे होगा अच्छा इसका इसका रिकॉल करते हुआ मैं में और आगे बढ़ते हुआ और कोई question को लग रहा है कि अच्छा इसको कर लेना चाहिए तो उसको रफ रफ नोट बुक में लेकर उसको प्रिवेश् संबरता करके सारा छोड़ दो और जबर जस्ती स्लेबस करने से कोई फायदा नहीं है क्योंकि जितना कंप्लीट हुआ जैसा कि हम बता है कि 90 परसेंट इतना अच्छा से कंप्लीट कर लो इतने अच्छे से रिवाइस कर लो इतने अच्छा इसका प्रिवेश्चन सॉल्व क ताकि वो 90% इक्दाब में बना क्या सको अगर 100 में मालो 90 परसेंट उसमें से 90 परसेंट अगर 90 मांट सुम इप खरर रहे हो तो 90 में से अगर तुम 85 मार्स ईसमें मिश्टेव हो रहा है तो 75-80 मार्स तो नबी आ सकता है इसलिए जो भी तुम्हारा जितना से कंप्लीट होग कर्ते रहो कर्ते रहो कर्ते रहो कर्ते रहो तो सबसे इम्पॉर्टेंट हैласт उसके बाद फिर सटेड publisher कोर्ट तो प्रिवियॉस कोश्टन भी चरूर से canel अि जितना भी सिनलेबस हो चुका ज्यत्व करूशन को दिसंबर 20 तक तुम सिलबस कम्प्लीट करो और उसके एक हपता बाद जो समय रहेगा उसमें प्रिवेस कोशन जितना भी बचा कुछ तो इस तरीके से मैंड में रिकॉल करते हैं ठीक है और जो प्रिवेस एर कोश्चन पूरा करना है उसका और पहला जो चीजर बता किवीजर水ण जतना ज्यादा हो सको फुल-णोट इसे टुरा प्रीमेश नोट टो यह करो तो यह हो गया रिवीज़न का बता दिये और प्रिवेशन बूट जालो उसके बाद 아니라 वहाल है और कब तक खतम करना चाहिए वन Mathematics and Aptitude तुम पैरलली भी चला सकती हो कोई प्रॉब्लम नहीं जाएगा उसको तुम जैनवरी एंड तक या फिर बोलो जैनवरी 25 तक तुम एम और Aptitude करके तुम कंप्लीट कर सकते हो उतना प्रॉब्लम नहीं जाएगा वह आराम से होता चला जाए क्योंकि Aptitude Engineering Mathematics comparatively easy होता है कि हम लोग आप्टिटूड वे रहे करते रहते अपने बीटेक में ठीक है Engineering Mathematics हम लोग आएटी से पढ़के वह जब आएटी जी करते यारी कर रहे होते तो वहां से थोड़ा होते करना भी करना है जितना भी तुमको revision करना है previous year question solve करना है सब कुछ 31 दिसंबर तक करके निप्टाव तुमकि 1st of January से तुमको टेस सीरीज स्टार्ट करना ही पड़ेगा कुछ भी करके 1st of January से तुमको टेस सीरीज स्टार्ट करना पड़ेगा और जो अल्रेडी टेस सीरीज स्टार्ट कर चुके है ठीक है वह बहुत अच्छी बात है लेकिन ध्यान रखना कि तुम टेस सीरीज अगर स्टार्ट कर चुका है तो उससे पहले जो हम बोले क्या तु पूरा रिविजन नहीं किया है अच्छे से और तुम प्रिविएस एर कोश्चन को अच्छे से एक बार और और गो थू करो उसके बाद तुम टेस सीरीज में जंप करना टेस सीरीज का मकसद तुमको सिर्फ इतना होता है कि जो भी थोड़ा बहुत तुमारे नोट्स में न चीज निया चीज वहीं से सीख रहा है ऐसा कुछ भी नहीं है ठीक है टेस सीरीज तुम्हारा बोलते हैंगे बाकी का लाश का जो 5-10 पर्शन बसता है प्रिपेरेशन वह तुम्हारा टेस सीरीज कांट्रिब्यूट करेगा तो उसको एज़र पोर्शन लेके माँ चलो तु है रिएसे को जीतना ज्यादा हो सकते उतना ज्यादा करो तो कि जैसा कि हम बताएं जतना चाइए उतना ज्यादा कर पेशन को अच्छे तो औरर और थे सा rok लो और यह सारा कब तक करो थर्टी फर्स दिसंबर तक इससे ज़्यादा एक्सीड मत करना अब जैनवरी को क्या करना तो जैनवरी को तुम अपना सब्जेक्ट टेस्ट स्टार्ट कर सकते हो अगर मानलो अभी तक तुम टेस्ट इसार्ट स्टार्ट नहीं किया तुम्हारा से लेबस बचावाए बहुत अच्छे से हो गया तो तुम फर्स्ट जैनवरी से सब्जेक्ट टेस्ट स्टार्ट कर सकते हो क्या टॉपिक वाइस टेस्ट भी देना है उतना समय बिल्कुल भी नहीं उतना समय अपने पास नहीं तो तुम कोई साथ दो सब कोई दो टेस्ट कर लो उसमें से एक सब्सक्राइब और दूसरा तुम कोई सब अपने पसंद का टेस्ट ले लो अब क्योंकि जैसा कि हम बता कि फर्स्ट जन्वरी से अगर तुम टेस्ट स्टार्ट कर रहा है देना तो अब यह से तो मगरे स्टार्ट करेगा तब भी मोर देन एनप है लें सब्जेक्ट वाइ सब्जेक्ट वाइस तेस्ट यह तो तुम अब साफ़ जेस दे सकते हो सब्जेक्ट वाइसीट दिया तो इसको थोर ऐनालेश्य करो एक कि फिकरी के निले तो यह वीडियो हम जैसे कुछ एक हपते या दस दिन में वह वीडियो हम लेकर आएंगे और वह अपलोड करने यूट्ब में तुम जाके वहाँ से देख सकते हो लेकिन अभी के लिए सुन लो कि जैनवरी में जब तुम सब्जेक्ट टेगा तो डेली एक से दो तुमको सब् सब्सक्राइब तुम सब्सक्राय इसके वह ब ubiqu ह가 और हो सकता है न इने तुम कुछ भूल रहा हो तो दुबारा से उन सारे कॉंसेप्स को अपने फूल नोट से या सॉट नोट से रिवाइज करो तो बेसिकल इस तरीके से तुम डेली एक से दो सब्जेक टेस्ट तुम जैनवरी फर्श से देना सुरू कर सकते हैं ध्यान रखना सैटर्डे संडे तब भी कंप्लीट करेगा जितना जादा फूसा कि जो भी तुमको लग रहे हैं हम यह चीज भूल रहे थे टेस्ट देते हैं वक्त उसको दुबारा से रिवाइज कर लो तो इस तरीके से बेसिकली तुमको जैनवरी फर्श से बिहेव करना या फिर इस तरीके से तुम अपना इस्ट्राइज के लिए रखो ब्रेक लेलो ब्रेक मतलब कोई टेस्ट वेस्ट नहीं देना है कम्प्लीट रिवीजन के लिए साटरडे संडे रखो और उसके लावार मंडे टू फ्राइडे के बीच बीच में भी तुम क्या है कि नहीं हो तर प्रिवेसर कोशन को देख सकते हो यहां ठीक ह जो बुकमाइक कोशन है वो एक जगा तुमको मिल जाएगा मेड यजी टेस्ट गरुदर लिया और उसमें देख़े कि मेंली तुम अपना revision के लिए ही रखना full notes, short notes ठीक है previous question के कुछ go through कर लिए है और Monday to Friday भी तुम बीच-बीच में कर सकते हो और ध्यान रखना कि जैसा के हम बोले aptitude और engineering mathematics अगर तुम्हारा complete नहीं हुआ है तो parallel तुम एक से डेड़ घंटा daily उसमें दे सकते हो तो generally first तुम subject wise test वेगरा जो दे रहा है revision कर रहा है ठीक है previous question का revision कर रहा है तो apart from those things तुम daily एक से डेड़ घंटा निकालके aptitude और engineering mathematics में दे सकते हो इस तरीके से alternate days में करते रहो और parallel करते रहो कोई दिक्कत वाला बात नहीं है कोई ज्यादा effect नहीं करे है क्योंकि aptitude logical subject है और engineering mathematics हम लोग को already थोड़ा बहुत आया हुआ रहता है जो हम लोग ITJ के लिए तयार किये थे तब से ठीक है तो इसलिए इस तरीके से तुम basically move on कर सकते है तो मान लोग कि हम मान के चल रहे है कि 12-13 जनवरी तक तुम्हारा सारा subject wise test खतम हो चुका हो और तुम proper analysis कर चुका खेले जितना भी subject wise test का question को तुम bookmark किया है उसको एक बार दुबारा से go through कर लो कि ये मेरा mistakes था ये में को full length test में mistake नहीं करने एक बार go through कर लो अच्छा ये concept है ये concept है ये concept है ये question अच्छा यहां mistake किये थे इस तरीके से किये थे एक बार proper तरीके से analysis कर लो जितना भी question test series question क को bookmark किया है उसके उपर go through कर लो और उसके बाद फिर फिर से पूरा subject wise देख लो कहां कहां तुमको revision करना है ठीक है कहां कहां तुम revision में lack कर रहा था उन सारे चीज़े को दुबारा से revision कर लो ठीक है और उसके बाद फिर full length test तुम start करना अब लोग में से पूछता क्या full length test alternate test में दें तो तुम्हारे पास उतना समय नहीं कि तुम alternate days में full length test दे सकते हो तो saturday sunday छोड़ कर बाके monday to friday डेली डेली तुमको एक full length test देना है और full length test देने के बाद उसको thorough analysis करना है क्योंकि सबसे important part होगा तुम्हारा thorough analysis वहीं से तुम maximum चीज़ सिखेगा तुमको अपना चला गया और जब analyze कर रहा हो तो अच्छे तरीके सा analyze कर रहा हो तो तीन घंटा तुम्हारा analyze करने में चला जागा तब 6 घंटा तो यहीं चला गया तो उसके अलावा फिर बाकी time तुमको क्या करना है कि जो भी test series का बुक मार कोशन था उसको इबर go through करो previous question को कभी go through कर तो इस तरीके से बेसिकली तुमको मूव करना है जब तुम फूल डेंट टेस्ट दे रहा होगा तो saturday sunday जो completely revision के लिए उसको छोड़कर अब saturday sunday में फूल नोर्स रिवाइस कर लो टेस्स को कुछ जो question बुक मा किया उसको देख लो ठीक है previous question को कुछ दो बुक मा किया उसको तुम देख लो saturday sunday पुरा completely यह करो और monday to friday टेस्ट दो डेली एक टेस्ट दो फूल देस्ट उसको thoroughly अनलाइस करो और अनलाइस करने के बाद जो भी टाइम बसता है उस टाइम में बेसिकली तुम क्या कर सकते हो कि टेस्ट देते वक्त तुमको पता चलोगा अच्छा यह मेरा वीक पॉइंट है ठीक है या फ एक सीडेट घंट अप्टिटूर और इंजिनियरिंग माथामेटिक्स के लिए भी निकालना है तो इस तरीके से तुम्हारा चलेगा तुम्हारा 25-26 जैनवरी तक अगर तुम्हारा एक्जाम जिस दिन तुम्हारा गेट एक्जाम है उसके एक हफ्ते पहले तक तुमको यह इस ट्राड़ीजी फॉलो करना है तो फिर से एक बार समराइस कर दे रहें कि 20 दिसम्हार तक जितना भी सिलेबस तुमको कंप्लेट करना सारा 20 दिसम्हार तक कंप्लीट करो और उसके बाद अगर कुछ पीवाइक क्यूस वेगरा बच जा तो पीवाइक वेगरा 25-26 दिसम् करो जब प्रियुआशे को चुका है या तो एक बार फिर से सारे प्रिभेस फ्रोड करो करो won avec तो मतलब जा सारे question को देखते हो चलो और recall करते हो चलो मां कि अच्छा तो मैंड में structure कर रहा है कि अच्छा यह ऐसे बनेगा तो ठीक है मताब आगे बढ़ते हो चलो लेकिन अगे श्ट्रक्चर नहीं कर पा रहा है क्लियरली तो उसको एक वर रफ नूटबूक में सॉल्व कर लो ठीक है तो यह तुम्हारा कब तक चलेगा 31 दिसंबर तक यह सारी चीज़े चलेंगी जहां पर तो अपना रिविजन कर रहा है प्र सब्सक्राइब करना है तो सब्सक्राइब कर रहा है और जहां भी उसको रैक्राइब करो रिविजन में दो और इन गरा करने का थ्ट रोड़ा बहुत रिवीजंट करते रहो ठीक है ना के लिए और तुम और तुम को लगज रहे खर रहा है अब तुम फू सेस्ट दे ळेनाशक्स के लिए तो 4 गंटा गोक्र narrative नगे तुमारा चला जाए उसके अलावा जो भी तुम को लग रहा होगा अजीए पूल पूल रहते हैं उस concept को जाके दुबारा से revise कर लो तो इस तरीके से तुमको फूलेंट टेस्ट कब तक complete करना है फूलेंट टेस्ट वेगरा कितना बिसकल अब लोग में से पुस्त है 20-25 दे तो जितना तुम्हारा पास समय है जिस दिन तुम्हारा ईक्जाम है तो उसके एक हफ़ते पहले तक तुम्हाराे टेस्ट करतेदेना तो upbeat ज Bett WOR तक त को पच्छे तरीके से यह मैट करता और बहुत अच्छे दरिके से तो इसलिए हम बोल रहे हैं कि 25 जानवरी तक अपना फूल लेंट टेस्ट देकर रोख दो उसके बाद लास्ट विक का लगी स्ट्राटरजी होगा वो लास्ट विक क्या होगा हम वो समयाने पर हम तुमको बता देंगे तो फिलाल के लिए ये वीडियो में जो लास्ट टू मन लास्ट येर बनाए थे ठीक है उन स्टूडेंट्स के लिए जिनको लगता है कि जो हम लोग के अंदर एंजाइटी आता है जो डर आता है गेट एक्जाम से पहले वो नॉर्मल है लेकिन हम उस वीडियो में समझाए हैं कि जो एंजाइटी और तुम्हारे अंदर जो पैद ये लास्ट दो मेना प्रिपेरेशन करेगा तुम्हारा गेट एक्जाम पूरा खराब हो जागा इसलिए उस वीडियो को जाकर जरूर से चेक आउट करना तो तुमको समझ महाएगा ये लास्ट दो मेना में कैसे बिहेव करना चाहिए एक टॉपर को अगर तुम आभियसली